दिवारों पर लिखी अंगिनत कहानिया उन किस्सों का गवा में पश्चिम से पूरफ को मिली आजादी उस क्रांती की हवा में गलियां बदली नाम बदले बदले साशन भी पर निडर वहीं खड़ा में खून बहा जो वीरों का उस साहस का बस एक टुकुडा में तूफान बारिश में भी तूटा नहीं निखरे रंगों सा खिला में सदा तरंगा उचा लहराता जहां वहीं लाल किला में नमस्कार मैं साक्षी जादौन लाल किले की प्राचीर के ठीक सामने अगर खड़े हो जाए तो लाल किले की खुश्वू उसकी महक रगों में दौडने लगती है वजह भी यहीं है कि बीते 76 सालों से बार-बार हर प्रधान मंत्री ने इसी लाल किले की प्राचीर से पूरी दुनिया को यहीं संदेश भी दिया है कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश सिर्फ जनसंख्या के हिसाब से नहीं है बलकि सभ्हता, संस्कृती और कहीं ना कहीं विश्विकास के लिए भी महतपून है आज आपको इसी लाल किले का इतिहास बताएंगे जिसने आजादी के 76 साल की हरसास को जिया है साथी लाल कोट से लाल किला बनने की पूरी कहानी भी आपको बताएंगे लाल किला भारत की स्वतंत्रता और संप्रभुता का चिरिस्थाई प्रतीक लाल किला देश की एक ऐसी बुज़ुर्ग इमारत जिसने आजादी का हर रंग देखा लाल किला सत्रवी सदी से 21 सदी का साक्षी दिल्ली का लाल किला किसी ने कहा है कि इस ब्रह्मांड में इतना मजबूत खिला और कोई नहीं हो सकता शायद आकाश्टले ऐसा कोई खिला है ही नहीं जो नभ में सूर्य और चंद्रमा की तरह जगमगाता हो इसकी संरचनाए कल्पना से परे हैं इसका हर कुना जगमगाहट से भरबूर है और हर दिशा में उत्तम बगीचे हैं ये स्वर्ग का ही एक रूप है लाल खिला एक प्रतिष्ठित समारक है जो भारत की संब्रिध राजनीतिक विरासत, स्वतंत्रता और संप्रभता का पर्याय है ये शांदार खिला दिल्ली के केंद्र में यमुना नदी के तट पर मौजूद है जो की तीनों तरफ से यमुना नदी से घिरा हुआ है जिसके अद्भुथ सौंदर और आकर्शन देखते ही बनता है इतिहासकार बताते हैं के लाल किले का पहले नाम लाल कोट था दिल्ली का लाल कोट क्षित्र हिंदू राजा पृत्वीराज चोहान की बारवी सदी के अंतिम दौर में राजधानी थी लाल कोट के कारण ही इसे लाल हवेली या लाल कोट का किला कहा जाता था कहते हैं के इसकी स्थापना तोमर शासक राजा अनंग पाल ने 1016 इस्वी में की थी साक्षे बताते हैं कि तोमर वंश ने दक्षन दिल्ली क्षेत्र में लगभग सूरज खुंड के पास शासन किया जो 720 से आरंभ हुआ था तोमर शासन के बाद चोहान राजाओं का शासन चला पृत्वीरा चोहान ने बारवी सदी में शासन ले लिया और किले का नाम किला राय पिधोरा रखा था राय पिधोरा के अवशेश अभी भी दिल्ली के साकेत, महरौली, किशनगड और वसंत कुंजिक शेत्रों में देखे जा सकते हैं वहीं कुछ इतिहासकार बताते हैं कि शाहजाहन ने जो कारनामा ताजमहल के साथ किया, वही कारनामा लालकोट के साथ किया लालकिला पहले लालकोट कहलाता था बता दें दिल्ली का लाल किला शाह जहां के जन्म से सेक्णों साल पहले महराज अनंग पाल तोमर ग्वितिय द्वारा दिल्ली को बसाने के क्रम में ही बनाया गया था फिर शाह जहान ने 1638 में आगरा से दिली को राजधानी बनाया और दिली के लाल किले का निर्मान शुरू किया भारत के इस भव्य लाल किले के निर्मान का काम 1648 इसवी तक करीब 10 साल तक चला आपको बता दें कि शाह जहां इस किले को उनके द्वारा बनवाए गए सभी किलों में बेहद आकरशक और सुन्दर बनाना चाहते थे इसलिए इस किले के निर्मान में ध्यान देकर इसे भव्य और आकरशक रूप दिया था यही वजह है कि लाल कले के निर्मान के इतने सालों के बाद आज भी इस कले की विशालता और खुबसूर्ती के लिए ये विश्वा भर में जाना जाता है ये भव्यकिला बनने की वजह से भारत की राजधानी दिल्ली को शाह जहाना बाद कहा जाता था साथ ही ये शाह जहा के शासनकाल की रचनात्मक्ता की निसाल माना जाता था मुगल समराठ शाह जहा के बाद उसके बेटे औरंग जेव ने इस कले में मूती मस्जिद का भी निर्मान करवाया था आपर उरंग जेब यहां पहते ओर औरंग जेब घब लाल किले के अंदर आपनी सक्थापित करते हैं अपनी स्थान ग्रेंड करते हैं सक्था में आते हैं तो उनका एक फार्सी के अंदर लिका है गर स्थांग भाए़ीं जब पर जब लाल किले पर मुगल बादशाह जहंदर शाह का कबजा हो गया था तब करीब 30 साल तक लाल किला बिना शासक की रहा। इसके बाद नादिर शाह ने लाल किले पर अपना शासन चलाया। वहीं लाल किले से जुड़े कुछ तथ्थे भी जानिये। लाल किले का निर्मान कार्य 29 अप्रेल 1638 को शुरू हुआ था लाल किला 13 मई 1648 में बन कर तयार हुआ था लाल किला के निर्मान कार्य में उस वक्त एक करोड रुपए का खर्चाया था लाल किले की दिवारों की लंबाई ढाई किलो मीटर है लाल किले की दिवारों की उंचाई यमुना नदी की ओर से 18 मीटर है और मुख्य शहर की ओर 33 मीटर है लाल किले के पश्चिम और दक्षन दिशाओं के मध्य में प्रवेश द्वार स्थित हैं जिन्हें लाहौरी और दिल्ली दर्वाजों के नाम से जाना जाता है बता दें कई भारतिय विद्वान लाल किले को लाल कोट का ही बदला हुआ रूप मानते हैं इसमें संदेह नहीं कि लाल किले में अनेक प्राचीन हिंदू विशेश्टाएं कले की अश्ट भुजी, प्राचीर, तोरण द्वार, हाथी पोल, कलाकृतिया, भारतियों के अनुसार है लाल कले को हिंदू मेहल साबित करने के लिए आज भी हजारों साक्षे महुजूद है यहां तक की लाल कले से संबंधित बहुत सारे साक्षे प्रित्वी राज रासों में मिलते हैं सिर्फ इतना ही नहीं, कले के एक द्वार पर बाहर हाथी की मूरति अंकित है क्यूंकि राजपूत राजा हाथीयों के प्रती अपने प्रीम के लिए मशहूर थे 13 मैं 1648 को एक करोड रुपे की लागत से बन कर तयार हुआ लालकिला आज देश की धरोहर ही नहीं बलकि देश की पहचान भी है 15 अगस्त को हर साल प्रधान मंतरी इसी लालकिले की प्राचीर से देश को संबोधित करते हैं 15 अगस्त 1947 को देश अजाद होने के बाद देश के प्रथम प्रधान मंतरी पंडेश जवाल नाल नहरू ने पहली बार इसी लालकिले की प्राचीर से देश को संबोधित किया था अगर हम बात करें यमना नदी की और जो लाल किले की दिवार है उसकी उचाई 18 मीठर है तो वहीं मुक्खे शहर की तरफ जो दिवार है वो 33 मीठर की है इसी के साथ साथ लाल किले के पश्मी और दक्षण तिशाओं के मध्य में परवेश दुआरस्टित है जिनें लहोरी और दिल्ली दरवाजों के नाम से जाना जाता है लाल किले के अंदर कई संग्राले है जिन में भारतिय युद्ध समारक संग्राले सुभाष जंद्र बोस संग्राले याद जलियां 1857 संग्राले और आजादी के दिवाने भारत के सोतता संग्राम की कहानियों का वंडन करते हैं और इससे जुड़ी तरह तरह की यादगार वस्तों को लाल किले के संग्राले में रखा गया है। देश अजाद होने के बाद लंबे समय तक लाल किले का एक बहुत बड़ा हिस्सा भारते सैना के प्रादिकर्ण में था, प्रारते सैना के छेतर में था। लेकिन बाद में 2007 में इस हिस्से को सैना की तरफ से छोड़ा गया और अब पूरे लाल किले को जनता के लिए समर्पित है, जनता इस पूरे लाल किले का प्रमण कर सकती है, हाला कि कुछ इस्सों पे अभी भी सुरक्षा कार्णों से मनाई है जाने की, इसी लाल किले पर जब परधान मंतरी हर साल देश को संबोधित करते हैं, तो सिर्फ ना देश बल की विदेश में बैठे वी भारते भी इस भाषण को बड़े गौर से सुनते हैं, अजादी का दिन 15 अगस्त जिस दिन परधान मंतरी देश की संबोधित करते हैं इस लाल किले की प्राचीर से वो अपने आप में एहम होता है, कैमरमेन प्रिया दर्शन के साथ दिल ससूर समाचार के लिए विने सिंग, लाल किले की जहां तक बात है, आज अगर हम विशेश तोर पे दे लेकिन इसके लिए आप ये कहें कि किवल शाह जहां ने बना दिया था, उनका जगह थी शाह जहां बाद एक उन्होंने अपना छितर बसाया था, उसके अंदर अपना महल बनाया था, तो ये जो लाल किलाई ये उनका महल था, और उसके बाद शाह जहां के बाद के जो शाशक थे मुगल राजा थे वह यहां पे रहते रहे और इन्होंने अपना एक प्रतीक बना लिया अपना महल बना लिया और उसके बाद अगर जोड़ें तो औरंग जेब के समय में या दूसरे और शाशक आये थे उनके समय में भी इसके अंदर विस्तार होता रहा लाल किले के बात ही कुछ और है ये लाल किला राजपूतो मुगलों से लेकर अंग्रेजे तुके साशन की भी गवाही देता है लाल किला उन एतिहासिक इमारतों में शामिल है जिस पर अंग्रेजों ने तख्ता पलट कर कबजा कर लिया था लेकिन एक सुभा ऐसी भी आई ज आई द्वच यानि तुरंगा प्थ लाल किले की तख्त पर अपने हकूमत दर्ज करने का सिलसला यहीं नहीं रुका लाल किले की सत्ता को सबसे पहले जटका तब लगा जब ऑठाज़ सू सत्तावन के विद्रोह की असफलता के बाद लाल किले पर अंग्रेजों ने अधिकार जमा लिया था। विद्रोह के दोरान क्रांतिकारियों ने दिल्ली में कठा होने का किंद्रा भिमुखी आवेग दिखाया। और इस तरह लाल खिला और मुगल समराट बाहदुर शाह एक साथ विद्रोह के लिए महत्वपून प्रतीक बन गए। आखिरकार विद्रोह को चलने के बाद अंग्रेजों ने इस खले की प्रसिद्धी को नश्ट करने और उसे पूरी तरह द्वस्त करने में कोई कसर नहीं छोडी। उन्होंने परिसर के अंदर कई सनरचनाओं को तबह कर दिया और बागी सनरचनाओं को सैन्न गड़ों में बदल दिया। बाहदुर शाह जफर को घरफतार कर लिया गया और दीवाने खास में उन पर मुकदमा चला कर उन्हें रंगून निर्वासित कर दिया गया। वहें किले के कुछ कीमती रतनों और खजाने को ब्रिटिश सैनिकॉंद वारा लूट लिया गया था साथी रतनों, रतनों और बेश कीमती वस्तूओं को निकाल कर बड़ी सावधानी से इंगलेंड भेश दिया गया इस तरह के प्रचंड विनाश के बावजूद अंग्रेज हिंदुस्तान के लोगों की कलपना में कले और दिल्ली शहर के महत्वक को कम नहीं कर पाए इसके बजाए उन्होंने इसे हत्याने की कोशिश की दिसंबर 1911 के राज्या विश्यक दरबार में ब्रिटिन के महराज जॉर्ज पंचम और महरानी मेरी ने लालकले की आत्रा की थी वो मुसम्मन बुर्ज के चज्जे से जनता के सामने वैसे ही उपस्थित हुए जैसे मुगल बात्षाह जरू का दर्शन के दौरान किया करते थे राज्या विश्यक दरबार में ये भी घोशना की गई थी कि अब से कलकत्ता की बजाए ब्रिटिश भारत की राजधानी दिल्ली होगी वहीं भारतिय स्वतंतरता संग्राम के चर्मुत कर्श पर ये प्रतिश्थित समारक एक बार फेर सुर्खियों में आया आजाध हिंद फौज या भारतिय राष्ट्रिय सेना को रास बिहारी बोस ने संगठित किया था और 1940 के दशक की शुरुआत में नेता जी सुभाष चंद्र बोस के नेतरित्व में इसे नया जीवन दिया गया नेता जी ने ब्रिटिश राज से पून स्वतंतरता प्राप्त करने के उद्देश से दिल्ली चलो का नारा लगाया था अंग्रेजों के हाथों आजाध हिंद फौज की हार के बाद उसके सैनिकों और अधिकारियों को पकड़ लिया गया और उन पर राज द्रोह का आरोप लगा कर लाल किले में मुकदमा चलाया गया और मुकदमे के चलते राश्टरवादी भावनाएं अपनी चरम पर पहुँच गए और लाल किला विरोधी प्रतिरोध के प्रतीक के रूप में फिर से उबरा जब मुगल सत्ता थी यहां पे तो मुगल सत्ता में शाह जहां के बाद यह हमारा एक महल था और उसके बाद यह एक शक्ती का प्रतीक बन गया था और उसी शक्ती के प्रतीक में जब आप देखेंगे कि 1857 का जब जन आंदोलन होता है तो वहाँ पे दिल्ली के अंदर जब अधिकार किया जाता है तो वो यहीं अधिकार होता है और जब अंग्रेज भारत में आ जाता है तो अंग्रेज भी भारत के अंदर दिल्ली में जब वो अपना शाशन करता है तो दिल्ली के अंदर एक छावनी बनाता है एक उनकी शक्तिका प्रतीक बना और जब भारत आजाद होता है 1947 में उस समय भारत के प्रथम प्रधान मंतरी थे पंडित जोहार लाल नेहरू जिनको आर्किटेक्ट और मौडर्न इंडिया यानि आदुनिक भारत के निर्माता के तोर पे जाना जाता है भारतिये इत्यास में उन जो प्रधान मंतरी है वो देश की जंता को एड्रेस करते हैं अपना भाशन प्रती पंड्रह अगस्त 1947 को भारत के स्वतंतरता हासिल करने और भारत की आजादी के बाद सबसे पहले देश के प्रधान मंतरी जवाहर लाल नेहरू ने इस पर तिरंगा फैरा कर देश के नाम स देश दिया था स्वतंतरता के बाद लाल किला भारतिय सेना के प्राधिकार में आ गया और 2003 तक एहसा ही रहा जिसके बाद किले परिसर का मुख्य हिस्सा भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन में शामिल हो गया इसके बाद 2007 में किले को विश्वध हरोहर स्थल के रूप में घोशित कर दिया गया लाल कुला भारत की संप्रभुता और स्वतंतरता का इस्थाई प्रतीक बना हुआ है वरतमान में कई संग्राहलय जिन में भारतिय युद्धिसमारक संग्राहलय, सुभाशुचंद्र बोष संग्राहलय, याद-जलियां 1857 संग्राहलय और common को सम्बोधित करते हैं और इस प्रकार देश की राजनीतिक और सांस्कृतिक विरासत में इस प्रतिश्चित इमारत के महत्वकाग गायन करते हैं। लाल खिला कभी सफेद खिला था। ये तो हर कोई जानता है कि दिल्ली का लाल खिला लाल रंका है। कि लाल कला का रंग कभी सफेद हुआ करता था। भारतिय पुरा तत्व सर्विक्षण के अनुसार इमारत के कुछ हिस्से चूने के पत्थर से बने थे। जब सफेद पत्थर अपनी जगह से निकलने लगे या खराब होने लगे तो अंग्रेजों ने इमारत को लाल रंग से रंग दिया। कोहिनूर हीरा फरनीचर का हिस्सा। कई लोगों को इस बात की जानकारी न हो लेकिन कोहिनूर हीरा असल में दीवाने खास में स्थित शाह जहां के शाही सिंगहसन का एक हिस्सा था जिसे सालों बाद नादिर शाह दुआरा लूट लिया गया था। दुनिया का सबसे अकीमती हीरा, पन्ना, मोती, हीरे और मानिक जैसे मुल्यवान पत्थरों से जड़ा हुआ था। ऐसा कहा जाता है कि जब अंग्रेजों ने भारत परशासन किया था, तब वो हीरा चुरा कर इंगलंड ले गए थे और आज वो हीरा इंगलंड की रानी का ताज सजा रहा है। शांदार लाल केले के दो मुखे द्वारों में दिल्ली गेट और लाहोर गेट शामिल है। पर एक देश हुआ करते थे। आज भी लाल केले के दो प्रवेश द्वार हैं एक दिल्ली गेट और दूसरा लाहोर गेट। दिल्ली गेट का इस्तिमाल जनता के लिए कले के प्रवेश द्वार के रूप में किया जाता है। बाहदुर शाह जफर अपने ही घर में बन दी। अंतिम मगल समराथ बाहदुर शाह जफर ने 1857 में ब्रिटिश सामराज्य के खिलाफ विद्रो छेड़ दिया था। जिसके बाद जब अंग्रेजों ने बाहदुर शाह जफर को दोशी पाया तो उन्हें उनके ही घर यानी लाल किले में प्रताडित किया गया। और बाद में इस इमारत में दीवाने खास में ब्रिटिश अदालत ने उन्हें कैद कर दिया। विश्वध हरोहर स्थल लाल किले को 2007 में युनेसको द्वारा अपने अईतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व के लिए विश्वध हरोहर स्थल के रूप में सूचि बद्ध किया गया है। भारत अपनी इस वास्तोशिल्प खुबसूर्ती पर बहुत गर्व करता है जिसे हम सभी लाल किले के नाम से जानते हैं। 15 अगस 1947 यानि जिस दिन भारत को आजादी मिली थी। इस दिन का हर भारती के लिए एक अलग ही भाव है। लेकिन इतिहास के सुनहरे पन्नों में दर्ज इस दिन की पहली सुभा कैसी हुई यह आपको पताएंगे। अंग्रेजों के 200 सालों के साशन का खात्मा और दिल्ली में लाल किले पर भारत के ध्वच के फहराने की वो एतिहासिक घटना हर किसी के लिए गर्द का पल रही है। लाल किला सिर्फ लाल पत्थर से बनी कोई इमारत भर नहीं है। इसका बनना इतिहास में एक महत्वपून घटना थी। वहीं 15 अगस्त 1947 को भारत के पहले प्रधान मंत्री जवाहरलाल नहरू ने दिल्ली में लाल किले के लाहोरी गेट पर भारतिय राष्ट्रिय ध्वज भहराया था। पंडित जवाहरलाल नहरू का वो पहला भाषन जो उन्होंने 14-15 अगस्त की आधिरात को रश्ट्रपती भवन से दिया था, वो अभी भी लोगों की यादों में बसा है। पंडित नहरू ने अपने पहले भाषन में कहा था कि कई सालों पहले देश के भागये को बदलने की कोशिश शुरू हुई थी और अब वकत आ गया है कि देश अपनी प्रतिग्या को पूरी करे। पंडित नहरू ने अपने पहले संबोधन में कहा था कि आज रात बारह बजे जब पूरी दुनिया सो रही होगी उस वक्त भारत एक आजाद जीवन के साथ नई शुरुआत कर रहा होगा वहीं 15 अगस्त 1947 को आजादी की पहली सुभा की शुरुआत बिस्मिल्ला खान ने शेहनाई की धुन से की थी बंडित नहरू ने अच्छा जताई थी कि इस मौके पर बिस्मिल्ला खान शेहनाई वादन करें जिसके बाद उन्हें आजादी की पूर्व संध्यापर ढोंकर बुलावा भेजा गया इसके बाद बिस्मिल्ला खार उनके साथियों ने राग बजा कर आजादी की सुभा का संगीत मै स्वागत किया था इसके बाद पंडित नहरू निद्वजा रोहन किया था देश आजादी की 76 वी वर्षगाठ मना रहा है, देश भर में जशन का माहौल है, आजादी की पहली सुबह पर भी देश में भारी उत्साह का माहौल था और उस वक्त भी हजारों की भीड लाल खिले पर जशन मनाने के लिए जुटी थी भारत की फिजाओं को सदा याद रहूँगा, आजाद था, आजाद हूँ, आजाद रहूँगा आज की तारिक में ये लाल किला आजादे के गुरूर पर इतराता है, वो दिन खास होता है, जब देश का सबसे बड़ा नेता, यारि देश का प्रधान, लाल किले की प्राचीर से देश का खविश्य करता है इसी के साथ हमारी खास पेशकर्ष में इतना ही जह है